प्रबु ने जो जो बाते हमको बोला है करने के लिए वो सब बाते करने के लिए मदद के रूप में हमको पवित्रा आत्मा दिया है उस पवित्रा के आत्मा के मदद से हम काम कर रहे है जो इसके अंदर प्रभु का आत्मा नहीं वो उसका है ही नहीं इनन नमके नमके देवालमा उन्डो अलेंगिल ना नहीं के पिड़ना देवालमा विलता है नहीं आनो यहन्ने नमके ले उन्हें परिस्वोदिकन अमने तिरिवाजन नमोड़ावशन उसके लिए आज का मनन के लिए जो विशय है वो यह है कि क्या सच्मुझ हमारे अंदर पवित्रात्मा है के नहीं अगर यदी अगर है तो क्या वो पवित्रात्मा ही है क्या हमें चला रहा है के नहीं यह बात को परखे करके ऐसा वचन में हम देखते है नमले नई क्यान वजनत अंदर टूंड़े हमें हमारे भूमी में प्रति दिन चाल चलेंग में चले के लिए जो एक मददगार जो नीव के रूम में हमारे साथ है वो है प्रभु का वचन नाल वजनत मात्रम भोर्या वजनत तिन दी आलमावं गुड़े लिए वजनत तिल नाई क्यान नमके परिशुदाल मावं गुड़े आवी चमा परन्तु वचन काफी नहीं उस वचन के अंदर जो चुपा हुआ बेद की बातें उसके अंदर की आत्मा का जो आनन की बातें समझना है तो और उस वचन के आदार पर प्रती दिन जीना है तो पवित्रा आत्मा भी हमारे अंदर चाहिए ताके हम वचन के आनुसार हम चल सके आज हम दुनिया बर में अगर हम देखे तो कितना कितना मसीही धरम का संगटना है इस दुनिया में यहाँ पर है संसार में हम देखते हैं तो प्रभू का नजर में एक ही प्रभू का सत्य मंडली है जो प्रभू का मंडली जो प्रभू बांद रहा है जो सावित्री मंडली परंदु आज मंडिली के नाम में इतना संगटनायक खुल कर उलोग सब लोग अपने उदेशों में इच्चा के अनुसार उलोग कर रहे ये सब कारण क्या है? तोगि जो जो लोगों ने इस संगटनायक होला है उलोगों किसी का भी पवित्रा आत्मा का मदद से उलोग ने किया है नहीं यानि कि बिना आत्मा के मदद से उलोग स्वयं में कारी करकर इस नतीजा और इस परिणाम में पहुचा है यहना का सू समचार के को और भी गयराई के समचने के लिए और उसको समच के उसके अनुसार चलने के लिए मदद के लिए है पहला यहना का पत्रत आज संसार का अवस्ता हमें एक बास समचना है जितना मनिश का जन संक्या है उससे भी आधिक दुष्ट आत्मा है है उनका जन संक्या जादा है तुष्टात्मा क्या करें? तुष्टात्मा के बारे में नहीं लोग सिखेंगे परतु जूटे जूटे आत्मा है आकर वचन को लोग लेकर उसका गलत अर्थ बताकर अलग अलग संगत्नाय कोल कर मनिश्यों को सही और खरा अउदेश से दूर करेंगा अपड़ आत्माविल आनो अदो दुर्याविल आनो यह परिशोदी के नायते परिशुत आलमावन ने सखा ये मजनत लूडे नमकर आलमाव तेरिम बोल नमकर उनी यह परिटरात्मा के नियंत्रन और आगया के अनुसार है के नी यह बात हमें स्वयम को परक्णा जरूरी है इसलिए वचन को गेड़ाय में जाने के लिए हमें बहुत मदद करता है पहला यह नहीं चार का दो जब हम पढ़ते समय में परमेश्वत आत्मा तुम इस रिती से परजान सकते हो जो आत्मा मान लेधी है कि एशु मसी शरीर में होकर आया है वह परमेश्वत के ओवर से है इसके वीचे पवित्रा आत्मा क्या आत्मा अर्त बताना चाहता है यह लिखते वग यह नहीं लिखते समय में उस समय में आत्मा क्या उद्देश से लिखा गया था ओ अर्त को भी आगर समझे के तो ही हम सही अर्त के अर्त में हमनों सापित हो सकते है येशु कर्ष्टु चरीरतिल वन्नु यन विशोशिचेटे मरिच्च पोई तो अरिकतिल पोई उर्वाड बहरू येशु मसी इस दुनिया में आया शरीर रूपदारन करके आया करके कितने करवडों लोग विश्वास करते हैं उलोग विश्वास करके नरक में ही गए महल मलादी वर निटें येशु देई वुतर नान जड़तिल वन्नु येशु शरीर में आया था पापों के लिए मराता करके परन्तु उद्दार नहीं पाया है तो उसका मलने ये वच्चन फिर क्या आर्थ बताना चाहता है तो प्रभु शरीर में आया करके ये बात जो सोबाविक समझ से हम समझते है वो अर्थ से नहीं पवित्रा आत्मा समझाना चाहता है इसका अर्थ को हम लोग यहना को सूसमाचार में पढ़ेगो तो हमें मालूम पढ़ेगा विश्वास किया है कि मैं पिता के ओर से शरीर लेकर आया है करके ये बात पर विश्वास करेंगा कर रहा है वो कहां से आया मरीलन वन्हु यहना अर्थ ते लाण पढ़ेगो अज लोग क्या बोल रहे है येश्व तो मर्यम के द्वारा आया करके यह लोग सोच कर उस अर्थ में जी रहे है कंदो वैसा नहीं है मरीलन वन्हु अर्थ तो मला येश्व को एक शुरुवात है और वो शुरुवात मर्यम में हुआ मर्या येश्व ने मादा आ अध आणा है तो इसके वज़े से अगर येश्व परमेश्वर में माता है अब हम सभील ने कर आ आया कहने का मतलब मर्यम से आया है वैसा अवन्हिए येश्वर में होन्ना है आद Efatik 대 leim मतलब मैं अमेरिका में जनम लिया हैं इसा क्या अलला बात कि येशु पिता के और से आया आए करें ये जानकारी आत्मा के मदस सही समझ में आएगा येशु उसके पहले अस्तित्व में नहीं था बिने मरी लिन हों परन्तु मर्यम के द्वारा पहले बार अस्तित्व में आया अंगर विशुषिचा लिदी वाजर योज कड़ाना में सरीर हो तो वंदू ये विशुषिचा मधी एंगिल अवा आनमा उंड़ यन नमने चिंद यहान का पत्र को का समझ नहीं तो यहान का सूसमाचार जानना जरूरी है अपड़ा यहान निचाना मधी आया में एंटा हम वागतिल वहान का सूसमाचार 17 का आठ में क्या बढ़ते है शरिया आइट परिशुषिचा आल्मा अब बुड़ा वरक यहान मन सरा उड़ा करता ह प्रभु वापर कहता है जो वचन तुने मुझे दिये मैंने उन्हें को पोचा दिये और उन्होंने उन्हों को ग्रहन हिया और सच जान गिया है कि मैं तेरी ओर से आया हूँ देखा वजने कमा लिखा है सच्चा वेक्ति कौन है जो आत्मा में नया जनां पाया हुवा लोग आरकान आल्मा वुल्ड़दा किनकिन लोगो को आत्मा है नी एनिक्ति दे वन्हाँ वाजनां ये पिता आपने जो मुझे वच्चन मुझे दिया जान अबर कोड़ुतु मैंने उनको दिया अधन नमले सिहर इकनम हैंगिल तो ओ बच्चन हमको अगर स्विकारना है तो आ वेक्ति को आल्मा हुणडा ये रिकना ओ बच्थी को आत्मा हुणना ची नमले देसरोरिके लेगन दिल्वाई किनोंड़ वन्ना धियायम परिसुद्ध आल्मा हुणन संदोष तोड़ वजनन कैको नपोल्ड़ वजनन चुमाद इंगे नमले अबड़ अलक्षी माई इंगे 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 आगपावड वेशमीची इनने वजनन सिहर इकने अनला जो तोड़ वजनन सिहर चुमाद अलमा हुणन संदोष तोड़ वहाई यह अन्सालों आत्मा का आनम में वजनन को ग्रहन किया यानि की वजनन को ग्रहन करते समें वजनको सुनते समें में उदर-इदर मन लगकर उस वचन में कोई आनन नहीं है परंदू ऐसे ही सुनना पढ़ रहा है जबर्दिस्तिया गोलकर उस रिती से दुरलक्षे से नहीं परंदू आत्मा के नियंत्रण में आत्मा के मदर से आत्मा का आनन में वचन को सुनना ही उसका सही आरत है वे वाज़ने उन्द गुण अमने सेथी के पोगण आपड़ा परही आणे सत्यमाइटम न्यान पिदावनी अडिक नन्न वन्न वे अवन आरण जी रिगता। तो अभी वह जान लिया है कि वह पर गुणान चाहिए नियुक्त है कि आपर सभी जान लिया है कि तीरे आखान लीन वे एब को यह सत्य सत्य सची से वह लोग जान रहे है कि वह लोग ucking पित में पिदा के ओर खोब तो हम यह बात करेिसा जान रहे है आमेन आत्मा के मदल से मला हम लोग अभी कोई संदे नहीं है कुछे बिना संदे के पूर्वक हमारे कोई संदे उत्पन ना हो उस रीती से आत्मा प्रकट करके देता है प्रभू जब यहुदियों से बात कर रहा था येशु ने कहा कि मैं तो पिता के ओर से आया हो करगे ऐसा बोला तो यहुदि लोग को शग होने लगा संदे होने लगा ये क्या बोल रहा है तू तो हमारे पीच में ये ना मर्यम तो बेटा ने तू अप्र लगुण ने करता हो पर देता है यहाना आट का 47 में प्रभू क्या कहता है वर जानता है प्रभू को अपा तो जिस तरह पिता के ओर से पुत्र आया, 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 पिता के ओर से पुत्र और परन्तु आत्मों और गेहराई में क्या बताना चाहता है? परन्तु ये शुब जिस शरीर से पिता के और से आया, वो उसी शरीर से वापस पिता के और भी गया करके ये बात आत्मा भी बताएगा. परन्तु आत्मा में जो कोई विश्वास करेगा. ये शुमसी का शरीर ही अनंद शरीर है. अधान विश्वास में रिद्न होता है. वो ही तो है विश्वास का कारण? अधा उन्डागिन मिंगिल आत्मा उदन सगाई. वो विश्वास अमारें दो रुत्पन होना है तो आत्मा का मदद चाहिए. ये शुमसी शरीर में पिता की ओर से आया करके उतना बाद हमको नहीं बताएगा. वो विश्वास अमारें विश्वास को भूमी तक का सर में सीबित नहीं करता? बल्के आकाशों, तारों, सूरच के वे उपर के मंडलों तक हमें आत्मा पहुचाता है. वो क्या है? कि ये शुमसी शरीर से पिता के ओर से आया, वो वापस वो ही शरीर में पिता के पास गया. एंगल इने आपसलमारें विश्वासी लोग प्रेयरित लोग क्या करते थे? तो वो जबी भी इकतर होते थे, प्रेयरितों का विश्वास गता जाता थे या, वो लोग शिक्षन सिखाया जाता था करके हम पढ़ते हैं. प्रेरितो दोका 42 में हम पड़ते हैं अंतो वाजे में मिल्ला उस समय में अईसा लिखा हुवा बाइबल नहीं था पठ्छी आवरे कड़ने बन्नु पिर भी उलोग आत्मा का आनन से उलोग आयते संगती में इनना वह थे दोता और उलोगने क्या किया आत्मा का आनन से बरकर प्रेरितों का उबदेश बोला तो वो ये शिमसी का उबदेश है तो लोग जब सुनते रहेते समय में तो एक संगती और साहब आगेता होता था संगती का मतलब क्या है और संदोश हुंडागुन अनुपवाने कोटाइए न एक खुशी मिलने का अनुपवाँ जो लोग मिलते समय में एक जूसरे को देखकर खुशी उत्पन्य होने का अवस्ता है संगती सव आकेता अनुपवाविन ने कुटाइम उड़ भाई कि नुट अपपो वीनिगल अनुभुवी के मौल। और उब जब रोटी और धाखरास का अनुभौव करते समयमें अवर प्रार्तिके मौल। और उब प्रात्ना करते समयमें इधेलले अम सखाई के ना रहा हैंड़ा ये सब में मदद कोन करता है? पविता आत्माण बंड़ प्रभु दुबारा वापस आने वाले बीओ अमाथर मला येशू शिरीर से शरीर में आया हृत्रा पवित्र आत्मा सीखाता है अपड़ इस रीती से वच्छन का सही आत्मिक अर्थ को जब हम लोग समझने लगते हैं ग्रहन करने लगते हैं उसी से समझ सकते हैं कि आत्मा का नियंत्रण में हो रहा है अपड़ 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 आत्मा समय में यह तीनों बातों का हम देखते हैं इस नाइन बातों को जगत की उस्पद्धी से लेकर उसको बार बार दूम उठाना पड़ता पर अब यूक्यांस में वह है एथी बार प्रगट हुआ है आके अपने ही बनिदान के द्वारा क्यों आया यूश्यू को प्रभू के वचनों में मेरे विशे में लिखा है पिता परमेशन में मेरे लिए एक शरीर तयार किया है इस शरीर मेरे लिए तयार किया है तो मनलब क्या परमेशन का वेवस्ता क्या है बिना लगू बहाए शुटकारा नहीं पापो का शमा नहीं वह व्यवस्ता को पूरा करने के लिए ये श्वेक ऐसा शरीर में आया जिसमें लगू भी है किसके लिए आया नमक वेड़ी मेरे लिए प्रात्ना करने में उपस्तित है वह पर आत्मा बुदेश है ये आत्मा बुदेश है जिन लोगों के लिए वो पहले बार आया और उनी लोगों के लिए वो महापर बद्यस्ती करदелен कर दो आया ये श्रस अब में टों कर लाया या को अपर एक चर्वा को हम देखते हैं जिसको सव बेड़ देखते हैं अपर एक बेड़ जो खोग है तो उसको जब डूनता है अपर एक बेड़ को डून लिया जब वो बेड़ मिल गया तो अपने दीरू वो क्या किया आनन से वो बेड़ को उठाकर वापस जुंड में लेकर आया याने कि क्या हमें बचाने के लिए येशु बहुद आनन दीत है आ संदोश न अमले कोंड़ वरिदे दान परिशु दार्मा और वो है आनन्द येशु का वो आनन्द हमारे अंदर लाना है पवित्रा आत्मा का का दूसरा उधार हम देखते है पत्तु ब्रह्मा गाना दुवई एक सिक्का खो वेटा अदु कंड़ गिट्टी है पुड़ा संदोश चायल कारे येशु और वो सिक्का जब मिल गया तो वो खुशी है उसको मिला फिर वो बाकी के लोगों को पुला कर वो खुशी सबको बा अधिकोंड नमर संदोश चायल के लिए अगर नया जनम हुआ है करके हम बोलते है उस दिन आत्मा में अगर आने नहीं मिला मलब उस दिन से अब तक नया जनम हुआ नहीं है मलब नया जनम हुआ क्या वह एत्रिट चायव 127 हुआ नहीं है यन का वह नंत्यों संदोश चीए तो बात पर उसने आनन किया है और वो दिन स्वर्ग भी आनन किया हमारा विश्वास किस प्रकार का विश्वास है अब कर्णे उन्धे रहने उसका 28 में अब और वह दूबारा उंके लिए आरहे जो उनका वाद चोओ रहे है आत्मा जो भी कारिय करेगा और आत्मा जो भी हमको मसी जीवन में आनन देगा वो सब येशु से संबंदित बातों में हैं आत्मा जो भी कारिय करेगा उसका संबंद आत्मा तुरं येशु से जोड करेगा येशु का बातों में रहेगा परन्तो एक बेक्ति एक विश्वासी येश्य मसी के बारे में जब और और बाते जानने लगता है गहराई के बाते समझने लगता है और उसको आनन्द मिलता है वो है सच्छा पवितना आत्मा का आनन्द पहला कोरिंदी चे का सत्रा में पड़ते हैं जो मसी के साथ जुड़ा है वो एक आत्मा है ऐसे यह ना अंगने कर्था आत्मा में हम लग जुड़ जाने के बाद क्या उसके बीच में फिर दुष्टा आत्मा है आकर कारी कर सकता है क्या हमको आत्मा के मदद से एक आनंद मिल गया कुशी मिल गया और विश्वासी जीवन में जीते हैं समय में दुष्टा आत्मा भीच में बुश कर निराशा उत्पन कर सकता है क्या नमणा शरीर दी बरिवा नोगा अल्ण नमणा पुरुप्त विंदुगोंड़ वो बार्थ है नमणा जड़त्ते काकित रुखा हमें शारीरिक बनाने का कोशीश है करने का कार्या है दुष्टा आत्मा होगा नमणा शरीर दी जड़त्ते लिए शरीर दुवरेमोल नमणा अध़ पुरुप्त विश्वासी जीवन में जीते समय में वो विश्वासी चालचलन में चलते समय में एक स्तिर आत्मिक आनन्द में अगर उसको रुखने नहीं होगा तो वो कारण क्यों है नहीं रुख पा रहे है हमलो जाने अन्जाने में शारीरिक हो गए याने कि यादा कि जब हमलो वचन बोलते समय में बाटते समय में भी यानुबा होता है शायद शुरुवात में आरम में प्रगु का आत्मा एकदम सामर से हमें वचन देता है परन्तु प्रचारक आगे जाकर क्या करेगा वो उसका हुनर दिखाने के लिए उसका टैलेंट दिखाने के लिए देखो मैं कितना अच्छे से बोल रहा हूँ वो ज्यान को बताने के लिए उस पर जब हो आसरे करता है तो आत्मा का कनेक्शन निकल जाता है फिर उसके बाद वो जो भी बोल रहा है किसके मदद से रहेगा दुष्टा आत्मा से जटतिला मला शारीरिक है अपड़ी हान दुष्टा आत्मा कारिय करता है अपन कहें विकार जिन्दी किने अंतार है तो सुनने वाले लोग क्या सोचते है आत्मा में देखो कितना गहरा कोई जुष्टा आत्मा कारिय सुनने वाले लोगों में भी और हैस करें आत्मा तो जुष्टा आत्मा क्या करेगा वच्छन को तेड़ा या मोड देगा त्विस्ट करेगा अधुष्टा ना ओरिवार बजनम पर ये मोड इसले जब कोई वच्छन बोलता है अट्टू प्रचारक गलती करें तो भी सुनने वाले लोग आत्मिक है तो उलोग तुरंट परक लेंगे जाच लेंगे उलोग हम जानते है अपल्लोस नाम का एक बहुत बड़ा वेध पन्डिर वचं में बहुत पुरण नियाम का में बहुत शार्प और तेजना का आत्मि को वो पड़ेंगे उगर्ण वोए परचार वो कर रहा था ये लोल बोल रहे हैं, बोलाइब का प्रचार कर रहा है आग निकल रहा है इननले और को अप्ड़र आप श॥ प्रुदुम्बाओ परन्तु अखिलह और प्रस्खिलह नाम का एक परिवारे वहाँ पर वो सब बाते सुन रहे थे आपना हलमा उड़ा हुदा हमाँ आत्मा से बरे होए लोगते हैं इस अप्राइब शिरी आणा स्पिरिक्ट से आण पठे परेन लेंदो तेट्टूटा ओ आत्मा ओ भाई जब भुलते हैं समय में जिस आत्मीक उदेश से बोल रहा है वो सही तो है पर उन्त कुछ तो कमी है अबर एंदी है उलो ने क्या किया अधिति आत्मा के विशे में उलोगने उसको घर पे मुलाया ताके वो भाई का सेवा कर सके एले यह ना करना वीटी वन्देट पिनने कारियो परया है यह जो के घर पे आकर हम लोग आराम से प्रेम में बाते करेंगे आप अधिति आत्मा में प्लेरी तोकर और अभी लाबदाया कुआ मैं अमिशा सोचता अतुल भाई मुझे बहुत बार गर में बुलाते है आओ आओ कर गे पता नहीं किसके लिए बुला रहा है अभी तक मोगा नहीं मिला जाने के लिए आत्मा में अधिति आत्मा में वह न्याता को स्वीकार करकर अर अवस्ता को जानेगा तो उसको पुरा नहीं लगएगा सहीए बोलकर वो मांगे नमर होएगा अपला आत्मा में अधिति आत्मा में या शारीरिक हो का ओ बात का फरक तुम परक सकते हैं के नहीं ये बात आत्मा मदद करने के लिए आया है अपला आत्मा में प्रात्ना करो करके आइसा नहीं बोला है आत्मा हमें प्राइत्ना करना प्ट 새केल साथ का उनेिस में पढ़ते हैं आपने, इस्राइल के कुछ पराचीन लो, अभरी ओढ्साटिकर्गा दो प्रभू की उपसिती में आगर प्रात्ना करें तो परमेशवर अभी ऑटिल को पूछ रहा है बंगरिंपुके न थे चेपवन, अब्रणेख ना करें छालने रीज सपिर Randy एक ने ने एक प्रवार्ण ने कि उसका जी संतुष्ट होगा ना उनकी पेड़ फरेंगे वहां उनकी आधरम की ढोकर का कार्ण होगी पर अधरम की ड्रेंगे हैं अधरम की ढोकर आपने सामने रखी है हैं फिर क्या वे मुझसे कुछ भी पूछने पाएंगे अब प्रात्ना करते हैं येशु मसी के ओर से आया हुआ आत्मा का वो जीवन का व्यवस्ता आया हुआ जीवन का व्यवस्ता आया है अब प्रभू के ओपस्थिती में सबसे मुल्य विषयु मैं जो एक समय में शारीरिक बातों में खुशी मनाता था अपनल इनी जड़ती आल्ला तो अभी शारीर के लिए नहीं आत्मा को अपनल देवत्तो उड़ प्रार्ति करने मेंगिल इसले परमेशुन को प्रात्ना करना है तो करता आवेंडे प्रेश्यस ब्लेंडे वाली वारी इनन वेक्ति आयरी करना वो वेक्ति को येशु मसी का मुल्यवान लहु का कितना मुल्यता है वो कितना वहु मुल्या है ये वो प्रात्ना करने वाला वेक्ति आच्छी तार से जानना चाहिए प्रस्तिवने तार्ति कटना आला है क्या पाड़िला वह वेक्ति कभी भी येशु को गिरा कर येशु को तुच करकर फिर शरीर में आगा प्रात्न करन ऐसा नहीं होना चाहिए अजनी जोलब किर बोट्रा आत्मॉस्था पर्छठी क है और अर्मेट? इस थीनों बाते साथ में चलने वाली enorme जरख सोचों आत्मा में नहीं है तो तीन बाते करेंगे अमलों ओई अमले अब्रानी अब्रान्यों 10skा 29 में आत्मा में रहेगा तो भी तीन बाते करेंगे अरे घ्तात्व थो उठाएगा उचा करेगा अपने रेक्ततीने अमूळीय रेक्तम विलवड़को और उनका मुल्यवाल नहू को और मुल्य करेगा अरशुद्धाल मावरे एक कि वदी संभोशियो और पवित्रात्मे सबसे ज्यादा आनन्दित होगा इतने ओप सिट्टा ये कारिय नटकन अदे नम्मलिल आत्मा वो प्रवर्तन मिल्ला 10 का 29 पडे तो सोच लो कि वहां कितने और भी भारी दन के योगजे ठरेगा जिसने परमेश्वर के पुट्र को पाउ से रोंदा और वाचा के नहू को जिसके द्वारा वहां पवित्र ठराय गया था अब पवित्र जाना है अर अनुप्रा के आत्मा का अपमार के अपान किया सबसे बड़ा कारी के एक विक्ति अगर पवित्रात्मा के नियंदरंड में रहेगा तो विक्ति अमेशा येशु मसी को उचा उटाकर धनेवाद करते रहेगा करत्रुत्तुवं परिशुताल मावने संदोच वरिमिच वोन गारी मावन और वो येशु मसी का प्रभुत्व और पवित्रात्मा का आनन्द में बर्येगा ये प्रभुत्व और आनन्द साथ में चलते रहेगा फिर समय चुरुको ओंट बट्र नवरिवा उर कारी पढ़े निमिलन वाईगा समय बचानी किले जल्दी से पुरान नियम सम कुछ वाते हम देखेंगे समय चुरुको ओंट वैयर चुरुको अधिगार को अधिगार पिड़ुत्व तो अमालेक और अमोरिय लोग ये दोनो जुन के लोग हमेषा इसरायल के खिलाफ वो लोग रेते समें परमेश्वर का इच्छा क्या था जो राजा को मैं साथा हूँगा वो बहरी जात के लोगों को खतम कर दे या परमेश्वर का न्याई उनको प्रकट करे इस रीति से वो राजा को करा किया था इस आड़ था मिस्र से आते समय प्रिति दिखाई थी आता केनी आमालेकियों के लिए संदे सुनते ही शाउल कर पर परमेश्वर का आत्मा बल से उत्रा करने इसरायल को नाश करने आरे वाला है करके यह खबर जब आया तो शाउल के उपर आत्मा बल्वन्त होकर शाउल के अंदर कारी करने लगा इसे यह ना परमेश्वर के लिए आत्मा निकल गया करके आगी हम पड़ते उसका कारण के है अमा लेकिने नशिपी के लिए अच्छा था चंदू मुझी दू आये पल्या कारी इंगले अवन पिड़ते आगे चलकर फाइदा भी हो सकता है बली भी कर सकता है ऐसे कुछ-कुछ बातों को लेकर उसने समाल के रखा और जो गंदा दिखते उसको नाश कर दिया अपोल आत्मा का सामर उसने निकल गवाला वोखो भाइटा तमी शेमवेल पैल नशिपी ये परौश नीर्गमन का सत्रा में पड़ते जब शक्रमाह्त करने आयए थे उतल उतल जेते हैं गाने कहले उतल भाओ है जब तक बढ़ा ना उतल उतल इसे वह घंड नहीं हो जब तक बढ़ शाय थे समय में प्रबल होते रहते थे यह दोरों साथ में चल रहा है इंदर नर्तम उसका मतलब क्या है करताव जड़ते तगरते महुत पट सुर्गतिल पिराव इने वरित्वाथ आई रिकना देरसनतिल उल्लपोडल नमक जड़तिल रजये मुंड़ एक विश्वासी जब यह बात निरंद और बैटा है जब तक इस मनोबावना में विश्वासी रहते रहेगा तब क्या है वो अपने शरीरिक सोबाव और अभिलाशा पर विजय का आनुवाव में प्रबलता में जियेगा यह सामर्थ को बताने के लिए यह ऐसा है करके मुंकिन है करके बताने के लिए पुराने नियम में चाया के रूप में शाउल राजा को खड़ा किया शवल ने क्या किया वो अपने शरीर के बल में और वो शरीरिक बातों में आकरशित होकर मोहित होकर वो उसमें गिर गया अप देवों परवियों पी प्रभुने का मुझे मैं एक ऐसा विक्ती को डूंड लिया हूँ जो मेरा दिल का जैसा है वो ही राजा रहेगा अपने शरीरिक सोबा को खतम करने वाला अमेली के लोगों को पूरी तरह से नाश कर दे अईसा एक विक्ती को में ने देखा है पहला शामेल सोला का तेरा में हम पड़ते है तब शमेह ने अपना तेल का सिंग लेकर उसके भाईयों के मद्य में उसका अभिषेक किया और उस दिन से लेकर अभिषेक को यहुआ का आत्मा दावद कर बन से उधरता रहा अदो क्या अपोले था सभूचिता है मतलब क्या हुआ जिस दिन जिस शन दावद अभिषेक हो गया तो एक ही साथ पढ़ना है चौदा में क्या हुआ तुरंट जिस जिस पल में जो जो शन में येश्यु मसीही मेरा प्रभू है अईसा मान और आदर देकर तुर्दही में पाइलोट असान में प्रभू को दिया अपोल आत्मा में सहाय पुलू नाए तब आत्मा का बल में सब कारी होते रहेगा आत्मा का मदद हम रुख जायेगा कितने बार अम लोग शारीरिक स्वभाव में गिर चुके हैं आत्मा का जो सामर से हमें चलना चेहता है इसा नहीं चल पाए तो आत्मा नहीं चला है तो फिर कौन चला है नम लोग शारीरिक स्वभाव जो है बहुत दोका देने वाला है हमेशा अमारी किलाम आता है नमड़ प्रतीवोले मुल्लो मरन चोरती कला है तो शारीरिक स्वभाव क्या है हमारा पुला प्रतीवज जो अमारे के स्वभ्रक में रखा था रोग वोगो पूरा की कि निच्चोड़के निकाल दे आहिसा स्वभाव है शारीरिक स्वभाव अगर शरीर के अनुसार तुम चलोगे तो तुम निष्चे मरोगे अधु आधु कुणड नमले कर्टाव जो हमेशा खड़ा रहे दा उसको ज obec बोर नियाय करने के लिए पर बिता वर्मेश्वर को जो उद्देश था कि एशु मनिश रूप लेकर आते समय में क्या करना चीए वो उद्देश को उस उद्देश में येशु मजी ने अपना शरीर में उनका शरीर में हमारा पाप को उसने कतम कर दिया आट का तीन और चार कैसा देखो जुड़ा हुआ है क्योंकि जो का व्यवास्ता शरीर की कारण दुर्बल होकर न कर सकती थी उसको परमिश्वर ने किया और तात अपने ही फुत्र को पाप में शरीर की समानता में और पाप बली होने के लिए बेज कर शरीर में पाप पर दंड किया अग्या दी उनके शरीर में पाप का दंड किया यहां पर आत्मा का मदद हमकों मिलता है क्रिस्तु राजा वाइटी कि ने इंदर आना क्यों बेटा है मेरा शरीर की ओर से जो सामर्थ पाप में शरीर का प्रबल होते रहते हैं उसको बुजानी के लिए उसको कतम करने के लिए और आत्मा का प्रेरना में आत्मा में बल में प्रबल साली होकर जीने के लिए यहां पर यह शैतन दोका देने आता है तुके वो शैतन कारी करेगा तो क्या होगा विश्वासी के जीवन में मैं आत्मा का आनन्द में जीरा हो यह शरीर का आनन्द में जीरा हो करके ये फरक पेचानने को नहीं हो पारा विश्वासी को शावल जब जब वो राजा था और अमेले को उसमें जो आगया दिया था बोलकर सोच कर आया प्रबल होकर आया करके बोलकर बड़ा बड़ा वीरकारी के बोलकर वो तो खुशी से आ रहा था ना परन्तु हमारा बहुत सा आनद प्रबु का आत्मा को दुख देता है तो क्योंकि इसके लिए हमें वो फरक जानना जरूरी है अयूप के बच्चे उलोग हमेशा उल्सा बना देते परब मना देते खुशी मना देते परन्तु वो एक शारीरिक आनन था इसके वज़े से वो लग परमेश्वर को टुकराएंगे तो ही वो लग शरीर में आनन कर सकते उसका एक का चा पाच पड़ेंगे जब जब होज के दील पुरे हो जाते तब तब आयूपुझे बुणवा कर पवित्र करता और बड़े धोर को उटकर उनकी जिंती के अधिसार होंबली चड़ाता था क्योंकि आयूप सोचता था कदाचित मेरे नड़केदे पाफ करके परमेश्वर को छोट दिया हो उल्साव बोला तो एक खुशी का बात है ना मनोरणजन का अवस्ता रहत है हम आपर खुशी का माहवल हो अपड़ अवर यवर एक कार आईधु गोंड़ु और उल्लक जवान लोग है अगर उन लोग मेरे बच्चे लोगों ने प्रभु का आनंद को ठुकरा कर अपने शरीर के बल्भूते में उल्लोग उस आनंद में उल्लोग चले गए है इसले वो हमेशा सुबहरे उटकर बलिजान करता था अब बच्चे लगा कर दिया आनन ले से घलत हिए दोका का बोगा शरीर का आनन घळत नहीं है परंतु दोका का बोगा यह शरीर में मिला मुझे खुसी प्रभू ने जू दिया हुआ खुसी से भी बड़ा है इसलए शरीरी खुशी में ज्याधा समय दूँगा आत्म का खुशी को छोड़ गए इस तरह का मूल्यता जब में शरीरिक आनंद को समय दिया तो उदर दोका आता है उदारन में विश्वासी जीवन का शुरुवात में हमको अमारा छोटा जोपरा घर था गाड़ी नहीं था फिर समय हो गया बच्चे लोग अच्छा पढली कर बड़े अधिकार में होगा है अभी कार है दो-तीन कार है घर नहीं महल है और फिर क्या बोल रहे हैं प्रभू ने मुझे दिया तू दोका खाया है क्रिस्तिविने कार आनमाविने कार वेल्ली संदोशमाण हो इद है क्योंके आत्मा से भी बड़ा आनन्द है क्या ये घर और गाड़ी मिला होगा बाते निंदे अधार नमड़ और वाक्यम वाईके नमका नेरस नमड़ वाईचे वाईके नहीं आना पहला हमने वाखे बड़ा था होई हम फिरसे पड़ेगे नी संदोशी के न उर कारियों यहोवड़े नायवदी निने रेचिके इला तु आनन्द करने वाला कोई भी बाते यहोवड़े का न्याय की दिन तुझे बचाएगा नहीं S.E.K.L. 8 ने पत्तम बदा यह सोना चांदी यहोवा का दिन तुझे बचाएगा नहीं S.E.K.L. 9 ना देवा आपाई चांदी चांदी सड़कों में फेक देंगे और उनका सोना इसुद दवस्तु ठरेगा यहोवा कि जलन के दिन उनका सोना चांदी उसको बचा ने सकेगा आगे, आगे अगे वह उनके पेट भरेंगे यह जो खुशी कल मेरा अधर्म का टोकर बन गया यह हमने पहला पड़ा अब आप जो खुशी को अपना पैरो तले रोन देगा प्रणतु प्रियो, पिता परमेश्वर को येश्व से भी बड़ा चीज देने के लिए, येश्व को छोड़कर कोई और चीज देने के लिए, पिता परमेश्वर के पास नहीं है? उनके पास एकी चीज़ा देने के लिए पिता येशु मसी को ये बात जब हमको प्रकट होगा कि पिता परनेश्वर ने अपना सीने पर रखा हुआ येशु मसी को ही मुझे दे दिया पचाने के लिए बोला तो वो खुशी मिला मर्लब वो आत्मा का खुशी है अधनेकन अधियम जड़त्तिल संदोच्छ वंमाल दी जड़त्तिल आने आलमा विर अल्ला दुराल माकला नाइके पिड़िगे आने ये बात को छोड़ करकि येशु मसी को मुझे मिला हुआ वो बात का खुशी को छोड़ कर और कोई भी चीज सोस्तान ले लिया तो वो शारीरिक है और वो शरीर का दोका हमें डूब लेगा तो जड़ा सोचो जब शेतान ने येशु को पहाड के उपर लेकर जाकर उंगली दिखा कर बताया दर्शक में दिखाया ये सब मेरा है तो येशु को छोड़ कर हमने वो स्तानों को पकड़ा है मतलब क्या है तो येशु ने जो बातों को टुकरा है हमने वो बात को पकड़ा मतलब क्या हमने प्रभु को छोड़ कर शरीर को आ गया वो ऐसा अवस्ता आत्मिक आनन देख्या स्वर्गिया आनन देख्या करेज़णो क्वे नहीं क्योंकि हम जहाँ पर जा रहे वो कुन से लगा है वो पर संदोच शी किनोंदों आपड़ी हिल्ला उसके उपर शारीरिक आनन्द को या भूमी के बातों का आनन्द उसके उपर लाने देखा तो हम लोग चलाया जा रहे फिर दुस्टात्मा के बढ़ेंगे एक और वाकिम जल्दी पढ़ेंगे अयूब 31 का अयूब 31 25 से 28 जल्दी पढ़ना अयूब 31 का 25 से 28 या अपने पहुत से दन और अपनी बड़ी कमाई के कारण आनन्द किया होता या सुर्यों को चमकते या चंद्रमा को महाशोबा से चलते हुए देखकर मैं मन ही मन मोहित हो गया होता और अपने मुझ से अपना हाथ चों लिया होता तो यह भी न्याईयों से दंट पाने के योग्या अधर्म का काम होता क्योंकि ऐसा करके मैंने सर्व स्ट्रेश्ट परमेश्वर का इंकार किया होता देखको मैंने इंकार किया होता बाकी के चीजों को यहां तकी प्रभु का श्रिष्णी के बातों को भी अगर मैंने ज्यादा पसंद करके बोल दिया तो मैं इंकार कर रहा हूँ नमले दुठा अलमा पर वड़ी अड़त देंगे निया चादिक्की आन वंजिक्की आन नरका उलनु इल्लार निपोर सालोड़ चाला तो दूष्णात्मा क्या करेगा वो हमको धोका देने के लिए आरा है धोका से हमको ब्रह्म में डालकर बोलेगा देखो तेरे बस पहले य दुखकतन को दुखकते लाड़तो नरका दिल्ला इदिल्ला येन वर दुखकी पिक्यों आतम दुराल मा करण पर उती आना कुछ लोग को क्या रोगा वो लोग जब देखेंगे कि देखो मेरा भाकी विश्वासी लोगों के पास धन्दॉलत बढ़ रहा है कार बढ़ रहा योगे था इतना बड़ा कर्जदार ता परमेश्वर के लिए और तु योगे है नरक जानी के लिए ता उस समय में किता परमेश्वर ने अपना प्रिय सबसे ज़्यादा प्रेम करने वाला बेटे को ही बली चड़ा कर उनको वद्ध करकर उनका लभू देकर तुझे मूल दाम देकर खरीद कर उस राप से बचाने के बाद निनने मगना की फिर तुझे बेटा बनाया निनने पेर सुर्गत तेरा नाम सुर्ग का पुस्तक में लिखा सुर्गति सुची ची रिकेना अबागा शेकर निननकी तान देकर पर स्वर्ग में संबाला हुआ मिरास और दन अजर दन ये सब बाते उसका मालिक तुझे बनाया अधने कलादी कमाई येंदो भूमी के बातों को जादा मूल्य ये आर्थ को हम लोग समझ कर है पहला ये वना चार का दो और तीन को हमें बटना चाहिए अज शरीर में क्यों आया एशु निनने बिलिक वागा तुझे तुझे खरीदने के लिए निनने दिव मांगा राका तुझे परमेश्वर का संथान्ड बनाने तुझे स्वर्ग का आनन दे और आत्मा में भर दे तुझे स्वर्ग का आनन दे और आत्मा में भर दे तुझे स्वर्ग का आनन दे और आत्मा में भर दे तुझे नाम जीवन का पुस्तक में स्वर्ग में लिखने के लिए यह सम पाते करने के बावजूद भी प्रियो प्रभु आमें सायता करें में भी गलत हो सकता हो हम सब गलत हो सकते क्योंकि शरीर शारीरिक स्वोबाव चतुराई से दोका दे ऐसा कार्य करता है इसले परंदु हमारे पास एक ऐसा राजा है जो हमारे शरीरिक स्वोबाव जोग जनकर आते हैं समय में उसको खतम करके नाश करकर उसमेर विजय शाली होकर प्रभल कर सके ऐसा सामर्दी प्रभु राजा हमारे साथ है अलेलुया अब एशाया तेरा का तीन में हम बढ़ते है येश्व मसी के वीरता के वज़े से उन में जो जैशाली हुआ उन लोगों के साथ प्रभु उतर कर आएगा नाश के वेर उन मारे आएगा वोलो प्रभु के वीर लोग है अब लाख कर पहा है पधी मुणना अधीया अशेया तेरा यह थेयाए जो पोना वाक्या मैने स्वाइए अपने परित्रगी हुआ अधना दीय है मैंने अपने क्रोथ के दिए अपने वीरों को बुला है प्रभू अपने वीरों को बुला है वो वीरों को ने आपना वाक्या वम्हें इंग्लीश वाइक पड़ते है अथर पड़तर यूरी दोसु रिजोईस इन माई एक्साटरेशन यह वीरों को ने आगे पड़ना मेरे प्रताब मने प्रभू ने जो विजैई साली काड़ी किया है उसमें आनंद मनने वाले लोग प्रभू के वीर लोग है यह वीर लोग ने क्या किया सब बातों में प्रभू को उंचा रखा शिर बनाया यह शरीर में आया हुआ यह येशु को इस तरह पिता परमेश्वर ने उसी येशु को सबसे उचा बनाया और वोई येशु पिता के दैने ओर बेढ़ गया और सारा हुकोमत अधिकार सिमासरों सबका सिरो मनी प्रभू को बनाया आपने इस संदोश ही कि दो आनना आत्मा करता है वो है आत्मा का आनन्द वो है प्रभू के वीर लोग प्रभू हमें साहता करें प्रभू का वजन के बाता है उसमें कितना हमें बुड़ी मानना चाहिए किस आत्मा का दिये ने वो एक बात है कई बार क्या होता परिजस्त दी के अनिसार बदल जाता विरम इसमें से के साथ चलने के ट्रेमर भी बदल सकता है ऑड़ा बिलकुल ना बदला हुए वी इसको या तरी हो दा किस टीओ था साढ़े तिन साल के इसमें से अनिस के पिलने के महज़़ भी नहीं बदला तो कि नहीं सभिया विकर अभी यह होन यहान याकॉभी कि अब याग उदागता है प्रभुन कि नहीं जानता तो किस आत्मा का दिया नहीं लोग का नौ पंच्च्पन में लिखा है बहुत बड़ी बात हैं हमेशा हम लोग एक बात जानना हम प्रभुक्त वस्ति में आरे के बात में आर्द रही है तो फिर कहा अर्द होगा अलीबा कोई अधो ugो व Prob हो वस्ति में क्या है यह यह पाल हो वूस्ति में आननद के बनकूरी है यह जान्ने मैं जानने के वह जूती में आनंद नहीं है कैसे क्या तो आत्मा में नहीं आता इसलिए प्रियों। आनन्द हुआ हर शुरुआ देखा कितना बड़ी बात हैं अमको प्रभु बहुत प्यार करता है इसलिए अमें परिकने के लिए प्रभु मौका देता है अरीक परिकना चीए तिभी भी आम प्रभु का वजन सुनने के समय में हमको गुसा आता है कि वजन सुनने के टाइबर लिए वो भी आत्मा में है तुँ कोन सा आत्मा में हम है प्रभु का वजन सुनने के समय में खैसा उने हैं आत्मा में सुनेगा तो जरूरी बात है पॉरोग का माभ वी होगा और वो नया स्वामर्त भी पाइगा बोगो बहुत मांधे वरे है वजन हमें बहुत गएर ebben निदि में लेत यह है पोगे में हमें क्सक्रा अले न मैं किरता पर देख मैंने बहुत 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 और सुनने वालों को भी चाहरा चाहरा तो आज भी जिब प्रवने लेकर आया प्रवने में काली हाथ नहीं चोड़ा आई इस महान प्रव को सारे इस तुदिया दर सम्मान करते हुए प्रव का वजन बोलने के लिए प्रवकदासों को प्रवने सामग दिया बहुत अच्छा आत्मा में भरकर आत्मा का अधिन हो करके दिया हुए आलो जना पहुंचाने में प्रवने कृपा दिया और सुनने वाले लोगों पर भी प्रवने अनिगरे दिया यह आत्मा में उन बातों को ग्रेंड कर पाए यह शुमसी ने वहला पिता को आपने जो वजन पिरा दिया म अब भी में प्रूब को मिले अमें